ऐसी चार जगह जहां दुष्ट आत्मा कैद है, आप भी सुनकर दंग रह जाएंगे। भूत प्रेत से जुड़ा कोई भी लेख, कहानी या फिर फिल्म इंसानी मस्तिष्क को सबसे पहले और सबसे ज्यादा आकर्षित करते हैं। लेकिन सच यही है कि इस पर तब तक विश्वास नहीं किया जा सकता जब तक कि कोई इन्हें अपनी आंखों से ना देख ले या फिर कोई इन्हें महसूस ना कर ले। ऐसा ही कुछ तथ्य भूत बंगलों से जुड़ा हुआ है जिस पर वो व्यक्ति कभी विश्वास नहीं करता जिसने वहां मौजूद पारलौकिक शक्तियों का अनुभव ना किया हो। आज हम आपको ऐसे ही कुछ विश्व प्रसिद्ध हॉन्टेड हाउस के बारे में बताएंगे जिनके भीतर बुरी आत्माओं का वास तो है, लेकिन जहां कुछ लोग इसे सिर्फ मनगढ़ंत कहानी मानते हैं तो कुछ इन जगहों का नाम सुनकर भी कांप जाते हैं। वन, व्हाइट हाउस। जी हां, विश्व के सबसे ताकतवर आदमी का निवास स्थान व्हाइट हाउस सिर्फ इसलिए नहीं जाना जाता क्योंकि वहां अमेरिका के राष्ट्रपति रहते हैं, बल्कि इससे भी ज्यादा खास बात यह है कि यहां अमेरिका के दूसरे राष्ट्रपति जॉन एडम्स, जिन्होंने अमेरिका के स्वतंत्रता संग्राम में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, कि आत्मा आज भी इस स्थान को छोड़कर नहीं गई है। बहुत से लोगों ने यहां किसी बूढ़े व्यक्ति को घूमते देखा है जो एक ही नजर में आंखों से ओझल हो जाता है। कुछ लोग इस बूढ़ी परछाई को लिंकन की आत्मा कहते हैं, लेकिन इस परछाई के पहनावे और व्यवहार से इसे जॉन एडम्स का ही प्रेत कहा जाता है। Two, the Schooner hotel, England. विश्व का सबसे पुराना और सबसे भूतहा स्थान है यह होटल। इतिहास के महान चरित्र किंग जॉर्ज तृतीय और चार्ल्स डिकन इस होटल में बहुत समय तक रुके थे। उन्हें यहां ठहरना पसंद था। वैसे तो यह होटल आज भी आमजन के पूरी रात खुला रहता है, लेकिन फिर भी आप यहां ठहरने का रिस्क नहीं ले सकते, क्योंकि ब्रिटेन की एक पैरानॉर्मल सोसाइटी ने यह पाया है कि यहां प्रेत आत्माएं अपनी मौजूदगी दर्ज करवा चुकी हैं और उनके साथ समीपता रखना इंसानों के लिए घातक सिद्ध हो सकता है। इस होटल के कमरे 17 और 28 बेहद खौफनाक हैं। यहां ठहरने वाला कोई भी व्यक्ति अपनी जान नहीं बचा पाया है। Three, LaLaurie house, America. सन 1800 के शुरुआती दौर में इस होटल में मैडम ला लॉरी रहा करती थी। दुनिया के सामने वह एक बहुत अच्छी महिला के तौर पर रहती थी, लेकिन पीठ पीछे वह अपने गुलामों और नौकरों के साथ बहुत बुरा और अमानवीय सलूक करती थी। एक रात उनके एक गुलाम ने उस घर में आग लगा दी जिसमें जलकर ला लॉरी की मौत हो गई। लेकिन उस आग में सिर्फ उनका शरीर जला था, क्योंकि उसकी आत्मा आज भी वहीं भटक रही है और वहां आने वाले लोगों को यातनाएं देती है। लोगों ने कई बार वहां अजीब सी आवाजें सुनी हैं जो सुनने में बेहद डरावनी होती हैं। फोर, The Tower of London, England. एक समय था जब इस जगह इंग्लैंड की खतरनाक कुख्यात हस्तियों को बंदी बनाकर रखा जाता था, जिनमें से कई बंधकों के सिर काट दिए गए या उन्हें फांसी पर लटका दिया गया। उन्हीं मृत बंधकों की खतरनाक आत्माएं आज यहां भटकती हैं और आने जाने वाले हर व्यक्ति को परेशान करती हैं। लोगों ने कई बार यहां दर्द से चीखने चिल्लाने की आवाजें सुनी हैं और कटे सिर वाले शरीर को घूमते हुए देखा है। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना प्लीज।